अट्ठाईस तारीख को यही कि दिवाली चल रहा है तो लगातार उस दिन भी और सबसे बड़ा दिवाली मनेगा, एकदम पूरा बम वम फूटेगा।
ये तो पूरा जश्न का ही माहौल रहेगा इंडिया के लिए।
हाँ पूरा जश्न का माहौल है अभी से है, वो तो कल ही से है। कल जैसे मीडिया में सूचना मिला कि Rishi sunak ब्रिटिश के नए पीएम बनने जा रहे हैं, तभी से पूरा माहौल और बन गया है भारत में।
क्या तैयारी है आपके चंपारण में उस दिन?
ये तो पूरा जश्न की माहौल है पूरा जश्न मनाया जाएगा। दिवाली होली।
एक छोटा सा बच्चा भी है मेरे साथ, आइए उससे भी जानने का प्रयास करते हैं। Rishi sunak के बारे में जानते हो?
जी नहीं।
Rishi sunak कहाँ के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं?
ब्रिटेन के।
कब बनेंगे प्रधानमंत्री?
अट्ठाईस तारीख को शपथ लेंगे।
नमस्कार, आज एक बार आप सबों के बीच हम लोग हाजिर हैं किसी विशेष मुद्दे पे चर्चा करने के लिए, अर्थात भारत को मिल रही एक के बाद एक अप्रत्याशित खुशियों को आप तमाम लोगों के बीच मैं साझा करना चाहता हूं। मेरे साथ दो आज मेहमान भी हैं और तमाम खुशियों के बिंदु पे चर्चा होगी। एक के बाद एक भारत को कैसे खुशी प्राप्त हो रही है, इन तमाम मुद्दों पे चर्चा करने के लिए आज हम सब लोग मौजूद हुए हैं। कल दीपावली थी और दीपावली पर्व का खुशी केवल भारत ही नहीं, विश्व के अनेक देशों में जो भारतीय मूल के हैं, भारत के जो चाहने वाले हैं, भारत के जो प्रशंसक हैं, भारत के लिए जो अपना दिलो जान न्यौछावर करते हैं, तमाम लोगों ने खुशी जाहिर की। वह खुशी थी दीपावली के साथ साथ भारत और पाकिस्तान के बीच जो मैच हुआ, उस मैच में भारत ने पाकिस्तान को धोबिया पाट दिया और इतना जोर से पटका कि इसका चोट, इस पटकने की आवाज़ और इसके धमाके पाकिस्तान के कानों में युगों युगों तक गूंजते रहेंगे। भारत के लिए अप्रत्याशित खुशी का वह मौका था। इसके साथ ही साथ दीपावली थी। दीपावली के धमाकों की गूंज पाकिस्तान के पराजय के बाद और बढ़ गई। अर्थात दो दीपावली के लिए पटाखे की गूंज थी, वह है भारत के जीत के बाद दोहरी हो गई, दोगुनी हो गई। यह खुशी तीन गुनी तब हुई जब भारतीय मूल के एक निवासी Rishi sunak जी विश्व के एक देश ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेने की उनकी घोषणा हुई, उनकी चर्चा हुई। जैसे यह तीसरी खुशी भारत को मिली, भारत के तमाम लोगों की अर्थात प्रत्येक भारतीयों की आंखें नम हो गई। नम होना भी लाजमी था, क्योंकि Rishi sunak जी जो हैं बड़े अच्छे अर्थशास्त्री हैं, किसी भी देश की बिगड़ती अर्थव्यवस्था को संभालने में वे माहिर हैं। बिगड़ती अर्थव्यवस्था को कैसे पुनः पटरी पर लाया जाए, आम जनमानस को कैसे रोजगार मिले, अर्थव्यवस्था कैसे मजबूत हो, देश की दशा और दिशा दोनों कैसे सुधरे, इस कला में निपुण हैं Rishi sunak जी। Rishi sunak जी को ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बनाया जा रहा है। आगामी 28 तारीख को वे प्रधानमंत्री के रूप में पद एवं गोपनीयता की शपथ लेंगे। इस अवसर पर पूरा देश ही नहीं, पूरा विश्व बड़े गौर से Rishi sunak को सुनेगा, क्योंकि ब्रिटेन की आर्थिक स्थिति लगातार बिगड़ते जा रही है। आज ब्रिटेन एक कंगाल देश के रूप में अपना पहचान बना चुका है। Rishi sunak के प्रधानमंत्री बनने के पश्चात पूरा विश्व इसी टोह में लगा हुआ है, इसी संभावना में लगा हुआ है कि Rishi sunak जी जब ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के पद को संभालेंगे तब शायद ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था और मजबूत हो पाएगी। इस खुशी को लेकर के भारत और अत्यधिक खुश है, क्योंकि लगभग 200 वर्षों तक ब्रिटेन के लोगों ने भारत पर शासन किया और ब्रिटेन के लोग जब भारत आज़ाद हुआ, गुलामी से मुक्त हुआ और अंग्रेज जब यहाँ से जाने लगे तो अंग्रेज़ों ने जाते जाते यह वक्तव्य दे करके गया कि भारत में नेताओं की कमी है, नेता यहाँ के अनुभवी नहीं है, परिपक्व नहीं है। अर्थात अंग्रेजों का कहना था कि here is not available matured leader. अंग्रेजों का कहना था कि यहाँ परिपक्व नेताओं की कमी है और पुनः अंग्रेजों को आना होगा। मैं भारत छोड़ के जा तो हम लोग अवश्य रहे हैं, लेकिन भारतीय नेताओं से यह देश संभलेगा नहीं और मुझे पुनः वापस आना होगा। भारत के लिए सर्वाधिक खुशी की बात है कि आज़ादी के लगभग सत्तर वर्षों के बाद देश निरंतर भारत जो है विकास की तरफ अग्रसर बढ़ रहा है। परमाणु शक्ति से परिपूर्ण हो गया, अर्थव्यवस्था भी मजबूत हो रही है, विदेश नीति भी भारत की अन्य देशों के मुकाबले बहुत सुंदर है। आज भारत धन्य धान्य से परिपूर्ण देश है। अंग्रेजों को दोबारा भारत में आने का अवसर तो नहीं मिला, लेकिन भारतीय मूल का एक व्यक्ति अंग्रेज में अंग, अंग्रेजों के देश में जाकर के आज प्रधानमंत्री बन रहा है, यह बड़े फक्र और गर्व की बात है। आज मेरे साथ दो मेहमान मौजूद हैं और इन लोगों से चर्चा करेंगे कि Rishi sunak जी को इंग्लैंड में लगभग एक सौ पचासी से ज़्यादा वहाँ के जो स्थानीय माननीय सांसद हैं उन सांसदों का समर्थन प्राप्त है और लगभग 200 सांसदों का जिस व्यक्ति को समर्थन प्राप्त हो उसे प्रधानमंत्री बनने से भला कौन रोक सकता है। मेरे साथ दो मेहमान हैं और दोनों लोगों से बात होगी, इस विषय पर चर्चा होगी कि आखिर किस नज़र से लोग देख रहे हैं Rishi sunak जी को और कितनी खुशी है इनके मन में। मेरे साथ हैं जनादेश एक्सप्रेस के जिला संवाददाता और डिजिटल मीडिया के सक्रिय साथ ही अमित कुमार सिंह जी और शिक्षा विभाग में हैं और सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं, शिक्षाविद हैं, समाज के प्रत्येक गतिविधियों पर इनका नज़र रहती है। आप मोतिहारी से हैं, आदरणीय श्री नरेंद्र गुप्ता जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी नमस्कार भैया।
आपका भी बहुत स्वागत है, बहुत खैर, बहुत बहुत खैर मकदम है और आपके चेहरे पे बड़ी मुस्कान दिख रही है आज।
आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि हमको बोलने का कुछ मौका मिला।
सबसे पहला सवाल है कि भारतीय मूल के अर्थशास्त्री हैं और युवा हैं Rishi sunak जी, लंबे अरसे के बाद, आज़ादी के बाद यह पहला मौका है जब भारतीय मूल का कोई व्यक्ति ब्रिटेन में जाकर के प्रधानमंत्री बन रहा है। किस नज़र से आप देख रहे हैं, आप क्या कहेंगे इस पर?
इसके लिए तो सबसे पहले उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और ये तो बहुत खुशी का बात है हम लोग के मतलब इंडिया के लिए बहुत गर्व के बात है कि कोई इंडिया का मतलब भारतीय मूल का आदमी कोई जाके ब्रिटिश में जाके प्रधानमंत्री बन रहा है। ये पहला ऐसा मतलब मौका होगा जिस टाइम पे ब्रिटिश वहाँ पे कोई राज करेगा इंडिया का। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद उनको रहेगा।
क्या कहेंगे आप, Rishi sunak जी भारतीय मूल के हैं और ब्रिटेन में आज प्रधानमंत्री बन रहे हैं। अंग्रेज कह के गए थे कि भारत जो है भारतीय नेताओं से संभलने वाला देश नहीं है, एक न एक दिन अंग्रेजों को आकर के पुनः भारत के बागडोर को संभालना होगा। आज अंग्रेजों के गाल और अंग्रेजों के थप्पड़ लगे हैं, क्या कहेंगे?
देखिए, भारत हर तरह से अब शक्तिशाली हो चुका है, क्योंकि यहाँ पे नेताओं की कमी नहीं है। यहाँ पे हर तरह से अर्थव्यवस्था से लेकर के माने परमाणु बम वगैरह हर चीज़ से लेकर के अब हर देश माने हर चीज़ में ही शक्तिशाली है और बहुत आगे बढ़ रहा है। अब सोचने वाली बात अंग्रेज़ की है कि सत्तर साल तक उन्होंने माने दो दो सौ वर्षों तक यहाँ पे शासन किया, लेकिन सत्तर साल के बाद हमारा भारतीय जाकर के उनके मुल्क में प्रधानमंत्री बन रहे हैं।
वहां के देश के सर्वोच्च पद पर विराजमान होगा भारतीय, भारत का यह लाल।
जी जी। जी जी, ये बड़ी खुशी की बात है।
खुशी की बात है।
और ये
किस नज़र से देख रहे हैं? बड़ी खुशी की बात है कि देश में कोई मंत्रालय संभालता, किसी मंत्रालय का एक मंत्री होते तो वो अलग की बात थी।
जी जी।
वहाँ वहाँ के देश के सर्वोच्च सदन के सर्वोच्च पद पर विराजमान हो रहे हैं Rishi sunak जी।
यही तो मैंने बता रहे हैं हम कि इसके लिए तो बहुत बहुत मतलब हम लोग के लिए बहुत खुशी है। पूरा भारतीय मूल में ही पूरा खुशी है कि सर्वोच्च पद प्रधानमंत्री पद एक मायने वाला पद होता है, जो सबसे वन नंबर पद होता है वहाँ का, वही सब कुछ है। तो इसके लिए उन
ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था पूर्ण रूप से चरमा चरमरा चुकी है और वहाँ के जो संसद है, वहाँ के सांसद के लोगों का मानना है कि Rishi sunak ही जो है इस चरमराती हुई अर्थव्यवस्था से ब्रिटेन को उबार पाएंगे और इस संकट के दौर से, जो आर्थिक संकट है, उस संकट से संकट के दौर से जो है Rishi sunak ही निकाल पाएंगे।
हाँ जैसे एक
एक भारत का लड़का, भारत माँ का यह बेटा इतना कर्मठ है, इतना सजग है कि ब्रिटेन जैसे शक्तिशाली देश आज चरमरा चुका है और वहाँ के लोगों को लगता है कि इसे आर्थिक मंदी से ब्रिटेन को अगर कोई उबार पाएगा तो वह Rishi sunak है। दूसरे किसी के बाजू में वह ताकत नहीं है, दूसरा किसी का मस्तिष्क उतना तेज वर्क नहीं करता है। भारत माँ के इस लाल पे आप कितना फक्र करते हैं?
बहुत ज़्यादा। और क्योंकि उनको मतलब 2019 में जब वो वित्त मंत्री बने हैं तभी से सभी को पता है कि उन्होंने जो दो साल में काम किया है कोरोना के टाइम में, वो कोई करने वाला नहीं है उन, उनके जैसा। बहुत ज़्यादा चरमरा गया था वहाँ का अर्थव्यवस्था, लेकिन उन्होंने सुधारा है और बहुत सारे नियम ऐसे लगाए हैं जो देश हित में है, उनके देश हित में, और उसी के चलते उनको सभी सांसदों का समर्थन मिल रहा है। लमसम पच्चीस सांसद ऐसा है जो उनको समर्थन नहीं किया है, तो उससे क्या मतलब है। हम हमारे पास एक सौ पचासी प्लस सांसद उनके समर्थन में है।
आप तो चंपारण की भूमि से आते हैं, चंपारण की भूमि से ही महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का आंदोलन किया था।
जी जी जी
वह आपकी भूमि थी और आपके भूमि से आज़ादी की लड़ाई की बिगुल बजी थी।
जी जी जी
जब देश गुलाम था उस समय आप लोग वह दौर आपके पूर्वज देखे होंगे।
जी जी
अंग्रेज उस समय जब कहते थे कि नहीं, भारत नहीं संभलेगा यहाँ के नेताओं से, आज जब आपके यहाँ के लोग इस बात को सुन रहे हैं कि जो अंग्रेज मेरी भूमि से कह के गए थे कि भारतीय लोगों के बस की बात नहीं है भारत की व्यवस्था को संभालना, आज जब यह संदेश आपके गांव में गई है कि भारत का एक बेटा इंग्लैंड का प्रधानमंत्री बनेगा, ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बनेगा, कितनी खुशी है आपके इलाके में?
जी। बड़ी खुशी की बात है, बहुत खुशी की बात है।
लोग किस प्रकार से देख रहे हैं?
माने लोग तो जिस तरह से दिवाली का उत्साह मना रहे हैं ना, वही उत्साह इसको सुन करके मना रहे हैं।
अंग्रेजों के गाल और उन्हीं के थप्पड़ लगा है।
कि अपना माने हमारे देश का एक व्यक्ति जा कर के उनके देश में अपना माने एक सत्ता संभालेगा।
Rishi sunak जी एक सनातनी हैं और उनका कई फोटो आज दो दिनों से वायरल हो रहा है, किसी मंदिर में जाना, पूजा करना। ए, क्या लगता है कि जैसे वे ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के पद की शपथ लेंगे, वहाँ सनातन कुछ मजबूत होगा, धर्म, आस्था, निष्ठा की वहाँ मजबूती निष्ठा को मिलेगी।
एकदम एकदम मिलेगा, क्योंकि हम लोग हिंदू हैं और वो भी हिंदू हैं। और गर्व से कहिए हम हिंदू हैं और एकदम है कि भारत का सपोर्ट मिलेगा उनके तरफ से एकदम। और एक और बात हम यह कहना चाहते हैं कि उनके बारे में, निजी जीवन के बारे में आप जानिए कि 2015 में पहली बार वो सांसद बनते हैं और मात्र सात साल के एज में, मतलब सात साल के राजनीतिक जीवन में वो प्रधानमंत्री बन जाना कोई आम बात नहीं है। बहुत सारी उनके जो है।
संघर्षों की बात है। Rishi sunak जी के बारे में यह भी आज सुबह से उड़ती खबर मिल रही कि प्रधानमंत्री के पद की जैसे वे शपथ लेंगे, वहाँ से वे तत्काल भारत आएंगे।
और भारत आके अपनी जननी जन्मभूमि से स्वर्गादपि गरियसी अपनी जन्मभूमि को प्रणाम करेंगे और यहाँ के जो मठ मंदिर है यहाँ भी जाएंगे, पूजा अर्चना करेंगे। तत्पश्चात पुनः दो तीन दिनों के बाद वे ब्रिटेन लौटेंगे। जब ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के रूप में Rishi sunak जब अपने देश आएंगे और यहाँ के भूमि पे जब उनके पाँव पड़ेंगे तो कितनी खुशी होगी लोगों में।
बड़ी खुशी है और बड़ी हर्ष की बात है।
बड़ी हर्ष की बात।
उनको भी बहुत खुशी महसूस होगा।
जिस देश पर 200 वर्षों तक अंग्रेज राज किए, अपना हुकूमत जमाया यहाँ, और आज वहाँ का उस देश का एक छोटा सा लड़का जा करके और वहाँ के देश पर हुकूमत चला रहा है, बड़े गर्व की बात है।
जी। इसे माने इससे अधिक खुशी की बात क्या हो सकती है? बड़ी खुशी की बात है।
पूरा देश आज भारत को बड़े मजबूत दृष्टि से देख रहा है। लोगों को लग रहा है कि भारत का एक नन्हा सा बालक जब ब्रिटेन जैसे देश की अर्थव्यवस्था को संभाल सकता है तो वैसे वैसे कई भारतीय हैं जो मजबूत अर्थशास्त्री हैं और अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए उनके पास अनेकों गुर भरे हुए हैं। क्या कहेंगे आप?
देखिए, भारत भी अर्थव्यवस्था में ठीक है, ऐसा कोई बात नहीं है कि भारत डाउन है। कहीं
भारत में Rishi sunak जैसे कई कई वैसे योद्धा पड़े हैं अभी।
हाँ तो पढ़े हैं तो यहाँ तो हर चीज़ में मतलब डबल डबल योद्धा है, लेकिन टाइम मतलब नहीं होता है, उस उस जगह पे पहुँच नहीं पा रहे हैं, मौका नहीं दिया जा रहा है उन लोगों को। और यहाँ पे कोई भी अगर जो निकल रहा है बढ़िया आदमी तो उसको डायरेक्ट विदेश में चल जा रहा है। उसको भी सोचना चाहिए कि हम अपने देश के प्रति सेवा करें, कोई भी है।
Rishi sunak जी हैं और भारतीय मूल के हैं। आगामी 28 तारीख को लड़खड़ाती अर्थव्यवस्था वाली देश ब्रिटेन, जो बड़े गर्व से और बड़े फक्र से मेरे देश पे 200 वर्ष तक शासन किया, उस जालिम देश पे भारत माँ का आज एक लाल शासन करने जा रहा है, जो आगामी 28 तारीख को वहां के सर्वोच्च पद पे विराजमान होगा और उस देश की अर्थव्यवस्था का बागडोर एक भारतीय के हाथ में होगा। यह बड़े फक्र की बात है और बड़े गर्व की बात है। ए, तमाम इंग्लैंड वाले इस बात पे थोड़ी सी मायूसी भी उन लोगों के दिल में होगी, तो दर्द तो होगा ही थोड़ा सा वहाँ,
होगा, लेकिन उन लोगों को भी लगता है कि उन्हीं के माध्यम से अब मतलब जो भी है अर्थव्यवस्था, हाँ, उन्हीं के माध्यम से प्रतिष्ठा भी बचेगा और देश भी अच्छे मतलब स्थिति में जाएगा।
प्रतिष्ठा बच पाएगी। आज दाल रोटी के लिए वह देश मुहताज है, दाल रोटी भी नसीब नहीं हो पा रही है। अपनी दाल रोटी के जुगाड़ में या अपने बिगड़ती अर्थव्यवस्था को संभालने के लिए अब लजाइल बिलाई जैसे समा खमा नचोड़ती है, उसी ढंग से वो करे क्या।
सही बात है। जी जी।
मुझे तो लगता है कि अब उसको दिख रहा है कि जो कुछ भी है Rishi sunak है, अब मजबूरी में हो या प्रेम से हो, बैठाना तो पड़ेगा।
एकदम, क्योंकि मान लीजिए एक सौ पचासी सांसद का समर्थन मिल रहा है तो इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो सकती है। क्योंकि एक सौ पच मतलब पच्चीसे जो है जो समर्थन नहीं कर रहा है तो खुशी का बात है। मान लीजिए जहाँ से भी कोई भी सांसद चुन के जा रहा है तो लोग उसको वोट दिया है तभी तो समर्थन दे रहा है।
तो बहुत खुशी का
चलिए, सबके मन में यह खुशी और प्रसन्नता है कि भारत माता का यह लाल आगामी 28 तारीख को जब ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के रूप में पद और गोपनीयता के शपथ लेगा तो जितने पटाखे ब्रिटेन में नहीं फूटेंगे उससे कई गुना ज़्यादा पटाखे भारत के शहरों से लेकर के और गलियों तक, गलियों से लेकर तमाम चौक चौक चौराहों तक फूटेंगे। बड़ी गूंज होगी पटाखों की भारत में। उस दिन होली और दिवाली दोनों एक साथ मनाई जाएगी। पूरा भारत होली और दिवाली 28 तारीख को मनाने के लिए पूर्ण रूप से कमर कसकर तैयार है और अपने भारत माँ के लाल Rishi sunak के स्वागत के लिए भी तैयार है। क्या कहेंगे, आपकी क्या तैयारी है 28 तारीख को जब Rishi sunak जी प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेंगे?
हम लोग तो लगातार दिवाली मना रहे हैं क्योंकि तेईस तारीख को छोटी दिवाली जिस जिस दिन भारत ने पाकिस्तान को हराया चौबीस वही बाप ने बेटा को पटक दिया।
बाप ने बेटा को पटक दिया।
उसके बाद चौबीस तारीख को दिवाली था तो ले चौबीस तारीख को शाम को ही सूचना
बेटा कितना मन बढ़ुआ है कि बाप से बार बार टकराता है या बार बार पटका जाता है।
क्या करेगा पिछला साल एक बार हार गया इंडिया इसलिए हार गया कि थोड़ा नहीं होता है कि जब मान लीजिए हम
बेटा बड़ी खचड़ा है जी, बार बार उलझ जाता है बाप से और उसको पता नहीं है कि बाप तो बाप होता है।
ये बात सही है। ये बात सही
क्या कहेंगे इस बारे में?
यही कहेंगे कि क्या करिएगा मजबूरी है लड़ना ही है।
लड़ता है, पटकाता है, फिर उठता है, खड़ा होता है, फिर लड़ता है, फिर पटकाता है,
हाँ। हाँ
कोशिश करता है अपना।
कोशिश करता है।
कोशिश करता है कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है लड़ेगा तभी तो कभी जीतेगा।
और क्या खुशी मनाएँगे 28 तारीख को आप लोग?
अट्ठाईस तारीख को यही कि दिवाली चल रहा है तो लगातार उस दिन भी और सबसे बड़ा दिवाली मनेगा एकदम पूरा बम वम फूटेगा।
ये तो पूरा जश्न का ही माहौल रहेगा इंडिया के लिए।
हाँ पूरा जश्न का माहौल है अभी से है वो तो कल ही से है कल जैसे मीडिया में सूचना मिला कि Rishi sunak ब्रिटिश के नए पीएम बनने जा रहे हैं तभी से पूरा माहौल और बन गया है भारत में।
क्या तैयारी है आपके चंपारण में उस दिन?
ये तो पूरा जश्न की माहौल है पूरा जश्न मनाया जाएगा। दिवाली होली।
एक छोटा सा बच्चा भी है मेरे साथ, आइए उससे भी जानने का प्रयास करते हैं। Rishi sunak के बारे में जानते हो?
जी नहीं।
Rishi sunak कहाँ के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं?
ब्रिटेन के।
कब बनेंगे प्रधानमंत्री?
अट्ठाईस तारीख को शपथ लेंगे।
ब्रिटेन कैसा देश है, भारत के साथ उसका कैसा रिश्ता रहा है?
दो दो सौ वर्ष तक वो भारत पे राज किया था और सत्तर साल बाद भारत का बच्चा जाके वहाँ पे राज करेगा।
क्या करोगे 28 तारीख को?
अट्ठाईस तारीख को उस दिन उस दिन के बाद उस दिन पटाखा हाँ जश्न मनाया जाएगा।
जश्न मनाया जाएगा।
बच्चे, बुजुर्ग, नर नारी, तमाम लोग जैसे अयोध्या में भगवान श्री राम लंका पर विजय प्राप्त करके आए थे, उस दिन जिस प्रकार से हर्षोल्लास और उमंग की स्थिति थी, संभवतः 28 तारीख को वही स्थिति होगी। भारत के तमाम शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में बड़े उत्सव का माहौल होगा। मेरे साथ अमित जी थे जो वरिष्ठ पत्रकार हैं जिला के, जनादेश एक्सप्रेस के जिला संवाददाता भी हैं और आंदोलन की भूमि, जहां से राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने सत्याग्रह की शुरुआत की थी, चंपारण। चंपारण के नाम से तमाम जनमानस वाकिफ है। वही चंपारण जहां से सत्याग्रह का शुभारंभ राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने किया था, उस पावन पवित्र धराधाम से मौजूद थे मेरे साथ नरेंद्र जी। ये दोनों मेहमानों के साथ आज हम लोग चर्चा कर रहे थे और बड़ी आनंद की अनुभूति हुई। दोनों लोगों की खुशी के आंखों आंसू इन लोगों की आंखों से निकल रहे हैं। दोनों लोग सजल हैं। इतनी प्रसन्नता और इतनी खुशी दोनों लोगों के बीच है। खुशी तो हमें भी है और तमाम भारतवासियों को है। ए, मैं आप लोगों से भी निवेदन करता हूं कि 28 तारीख को भारत का वह बेटा, भारत माँ का वह लाल, जब ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के रूप में पद और गोपनीयता का शपथ ले, तो एक दिवाली जो कल हम लोग मनाए थे, पुनः 28 तारीख को एक दिवाली और मनाए। और 200 वर्षों तक जो हमने गुलामी की बेड़ियों में जकड़ करके यातनाएं झेलने का काम किया, नाना प्रकार के दुख झेलने का मेरे पूर्वज काम किए, उस दुख को 28 तारीख को इतनी हम खुशी मनाएं, इतना उत्सव मनाएं कि वह सारा गम भूल जाए। और एक बार भारत माता की जय के नारे के साथ तमाम लोगों को मैं सलाम, आदाब और प्रणाम करता हूँ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।